इंदौर के फल वाजार और चोईत राम थोक मंडी में फलो के दावों ने एक बार फिर उचार मारी है जाए एक बार फिर लोगों को फलो की खरीदी के लिए पहले से जादा जेब ढिली करनी पड़ीगी बता दे कि कई फलो के दाम थोक में काफी बढ़ गए हैं जिस कारण से अब दुकानदारों को ही फलो की पेटी पहले से महगे दावों मिल रही है और इसका सीधा असर आम लोगों की जेपर भी पड़ रहा है फल व्यापारी नवल किसोर ने बताया कि संत्रे का दाम थोक में 600 रुपे प्रति पेटी तक बढ़ गया है इसके लाबाब पियर्स फल जिसकी काफी डिमांड है उसका दाम भी 800 रुपे प्रति पेटी तक बढ़ गया है जो पहले 2200 रुपे प्रति पेटी थी वो अब 3000 र रुपए प्रतिपेटी का थोक में अंतर है सेव और संत्रे की प्रतिपेटी पहले व्यापारियों को 28 सो रुपए में मिल रही थी वहीं अब सेव और संत्रे की जो प्रतिपेटी है वो व्यापारियों को 45 सो रुपए प्रतिपेटी मिल रही है जिसका सीधा असर किलो के दामों में देखा जा रहा है कीवी के फुटकर दामों में तो 600 रुपए प्रति पेटी से ज़्यादा ब्रदी वी है आपको बता दी कि अनार को छोड़ कर बाकी सभी फ़लों के दाम बढ़ गए है और स्विटजर लेंड से आने वाला सेव जो की सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है और जो सबसे अच्छी क्वाल्टी का माना जाता है उसके दामों में 80 रुपए प्रति किलो तक बढ़ोतरी हुई है जो सब पहले 220 रुपए प्रति किलो मिल रहा था वो अब 300 रुपए प्रति किलो मिल रहा है संत्रे का दाम बढ़कर 180 रुपए किलो हो गया है कीवी 120 रुपए प्रति 250 ग्राम हो गया है इसके लावा 14 रुपए प्रति किलो मिल रहा था वो 150 रुपए प्रति किलो तक उसके दाम अब बढ़ गये हैं फलों के दाम में जो है उच्छाल आया है और कई सारे फल है जिनके दाम एक बार फिर से बढ़ गए है। और यह इसका नमें जाम बढ़ गया है, जी, यह नारियल पानी बढ़ गया है, अच्छा यह 44, 42, 46 होगा सो 50 रुपे का धाम दी बढ़ दाम भगया है, यह संत्रेका बारका इंपोटेंट वढ़ गया है, अच्छा तू यह लगभक कितना कितना इंका दाम बढ़ है? पहले कि तिन अज्जार रुपे का आ रहा था है, वाथील गैडांटीनी की पेटी आ रही है? अब अच्छा तो कही न कहीं बहुत ज्यादा बढ़ गए अगर आम जो जनता है वो अगर किलो में खरीदेगी तो क्या है उसको किना अंतर पड़ गए आम को पहले 200 बेच रहे ते अब 220 बेच रहे अचार ठीक है अचार महेंगी हो गई है बार की इंपोटेंट तीन है यार की ती तो चार है यार की बहुत